यह देखे दोस्तों यह एक गार है यहां पर तो यह सब बच्चे यहां से जाएंगे दोस्तों हम इसके अंदर से गुज़र कर बाहर निकल लगे हैं तो तरी गो यह काफी बड़ी है तो हम आगे से जाके देखते हैं बाहर बनला है उ्ला है ईंदर दिख करेらस्पिश नहीं आ यह बाहर तो हमाई बाशान पताम लोता है जया जबेगा जले इसकाले कपते हैं झाल थ तो च %. हमारे एक ज़मान पीछे रहेगी है तो आप हम इनका मुकाबला लगवाएंगे तो आप त्यार है बिलकुम और आप मेरे कौन जीते का तकरीब है और आप लोग पुशिश करेंगे तो हम सब का टैम लगाएंगे ठीक है तो जो कम टैम लगाएगा वो जीत जाएगा तो हमारे पहले मुकाबले के लिए आ रहे हैं अस्ताद खान तो इनका मुकाबला हम शुरू करते हैं अस्ताद बया जाओ तो हम यहां पर टैम लगाएंगे वान टू थ्री गो तो भी वहां से देखते हैं कि कितने काम वक्त में अस्ताद बया पहुंच जाते हैं तो अस्ताद बया आ गए हैं इन्होंने 20 सेक्ड लगाए हैं अब ठाक गयो अब कौन आ रहा है अब तीनों में से ठीक है जरगाम खान आ रहे हैं अभी तो इनका मुकाबला हम स्टार्ट करते हैं तो इनका यह नोट कर लें बीस सेकर्ड में ये पहुंचे है सद्गान जरगाम कब हम मुकाबला लगाते हैं चलिए और त्यार हैं इनका मुकाबला हम स्टार करते हैं वान टू थ्री गो प्रेन का टाइम शुरू हो गया है तो दरगाम बासले लगाए हैं 21 सेकेंड जो के अभी दूसरी पूजिशन पर रहें तो तीसरे नबर पर कौन आ रहा है तो हमारे तीसरे मुकाबले के लिए आ रहे हैं विल्याद खान तो विल्याद भी आप रेडियो इनका मुकाबला हम अभी स्टार्ट करेंगे वान टू ट्री गो एक टाइम शुरू हो गया है तो अब दूसरी तरफ चलते हैं तो लैद भी कप से आ गए है इन्होंने लगाए है 14 साइकेंड तालिया तो अभी जो पूजिशन है वह पहली पूजिशन पर ये दूसरी पर और तीसरी पर दरगांबास तो और अभी चौते नबर पर आ रहे हैं आपका नाम उमेर अबास तो चलो आपका मुकाबला लगाते हैं भी ये हमारा आखली पर यार है सबसे चोटा तो देखते हैं ये कितने टाइम में कितने कम वाक्त में या जीत पाते हैं या चौते नबर पर आते हैं अबी चौते मुकाबले के रिया रहे हैं उमेरा बास मेरा बास आप रेडी हो वान टू त्री गो इनका टाइम शुरू हो गया है यह भी आ चुके हैं इन्होंने भी लगाए हैं चोदा सेगड तालियां तो पहली पूजिशन पर यह दोनों पर देयार हैं एक विलायत अबास और उमेरा बास दूसरी पर और तीसरी पर यह है तो आप सब को कैसा लगा यह मुकाबला अच्छा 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 तो अंदर से रस्ता मुश्किल था गया अच्छा अब हम चाहते हैं कि आप थोड़ा सा हो करके दिखाएं यह देखे यह गार है अंदर से तो अंदर थोड़ा सा चलते हैं कि कैसी है काफी बड़ी और यह देखे यहां पर घासी घास है